करोड़ों खर्च करके भी भारत को क्यों नहीं हरा पाया pakistan? आखिर pakistan पर कैसे भारी पड़ा भारत का एक रुपया? kulbhusan jadhav मामले में भारत ने pakistan को international कोर्ट ऑफ जस्टिस में करारी मात दी। आई सी जे के कुल सोलह जजों में से पंद्रह जजों ने भारत के पक्ष में फैसला सुनाते हुए kulbhusan jadhav की फांसी पर रोक लगा दी है। खास बात यह है कि कुलभूषण का केस लड़ने के लिए pakistan ने पानी की तरह करोड़ों रुपए बहा दिया, लेकिन भारत ने सिर्फ एक रुपया खर्च कर pakistan के चारों खाने चित कर दिए। दरअसल international कोर्ट ऑफ जस्टिस में भारत का पक्ष रखने के लिए देश के जाने माने वकील haris salve पेश हुए। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील haris salve की गिनती देश के सबसे महंगे वकीलों में होती है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक उनकी एक दिन की फीस करीब तीस लाख रुपए है, लेकिन जाधव का केस उन्होंने महज सिर्फ एक रुपए में लड़ा। इसका खुलासा पूर्व भारतीय विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने अपने एक ट्वीट में किया था। उधर pakistan ने जाधव को जासूस साबित करने के लिए अपने वकील पर बीस करोड़ रुपए से अधिक फूंक दिए। इसका खुलासा खुद pakistan सरकार ने वहां के संसद में किया। पाकिस्तानी संसद नेशनल असेंबली में जो बजट दस्तावेज पेश किए गए, उसमें कहा गया कि हैग की अंतर्राष्ट्रीय अदालत में जाधव का केस लड़ने वाले वकील खावर कुरैशी को बीस करोड़ रुपए दिए गए हैं, लेकिन भारतीय वकील haris salve ने सिर्फ एक रुपए लेकर pakistan के बीस करोड़ी वकील खावर कुरैशी को आई सी जे में हर मोर्चे पर मात दी। खास बात यह है कि इस दौरान pakistan ने आई सी जे में दो वकील भी बदले। वहीं साल्वे अकेले ही दोनों पर भारी पड़े और जाधव की फांसी रुकवाने में कामयाब हुए। साल्वे अपने तर्कों से न सिर्फ जाधव को भारतीय नागरिक साबित करने में सफल रहे, बल्कि अपनी दलीलों से ये साबित कर दिया कि pakistan ने जाधव को काउंसलर एक्सेस न देकर वियना संधि का उल्लंघन किया है। इतना ही नहीं, वो जाधव की फांसी की सजा रुकवाने में भी सफल रहे। बहस के दौरान अपने तर्कों से साल्वे ने पाकिस्तानी वकील खावर कुरैशी को बेदम कर दिया। साल्वे की दलीलों के कारण ही आई सी जे ने पंद्रह एक से भारत के पक्ष में फैसला सुनाया। उन्होंने pakistan के झूठ को बेनकाब करने के लिए कई तर्क पेश किए और कहा कि pakistan ने अंतर्राष्ट्रीय और बुनियादी कानूनों की धज्जियां उड़ा दी। यानी दूसरे शब्दों में कहें तो pakistan के करोड़ों रुपए पर भारत का एक रुपया ही भारी पड़ गया। India News Viral की रिपोर्ट।